Hello friends, welcome to Shifa's Rasoi. और आज मैं एक बहुत ही बेसिक बिगिनर रेसिपी आप लोग के लिए सिखाने वाली हूँ। तो बेसिकली मैं दही घर पे कैसे जमाएँ, थिक क्रीमी योगर्ट घर में कैसे जमाएँ। मैंने बहुत सारे वीडियोस देखे ऑनलाइन जिसमें लोग थिक Curd जमाने के लिए उसमें CORNFLOUR मिला रहे हैं, दूध का POWDER मिला रहे हैं। तो ये सब चीज़ों की हमें ज़रूरत नहीं है, हमें बस दूध और जमन का दही चाहिए। अगर जमन का दही नहीं हो तो फिर आप थोड़े से दूध के अंदर रेड चिली जो होती है होल वाली, आप उसे डुबा के रख सकते हैं ओवरनाइट, तो आपका जो जमन या जामन जिसे हम कहते हैं वो रेडी हो जाएगा। तो इस तरह से आपका जामन का भी मैंने आपको बता दिया है कि आप किस तरह से घर में बना सकते हैं। सो, अगर मेरे पास कभी ना हो जमन तो मैं दस रुपये वाला जो दही का डब्बा आता है मैं वो ख़रीदती हूँ and then I make the dahi at home. तो यहाँ पर मैंने one and half litres of milk को पहले से बॉईल करके रखा है और यहाँ पर उसका टेम्परेचर इतना होना चाहिए कि जब हम हमारी उंगली उस दूध के अंदर डुबाए तो हल्का सा एक बस पिंच लगे, तो वो एक राइट टेम्परेचर है दही जमाने के लिए। एक सिरामिक का बर्तन लिया है मैंने। अक्सर मैं दही सिरामिक में ही जमाती हूँ तो बहुत ही थिक और क्रीमी बनता है, but you can try any other vessel. तो यहाँ पर मैंने ले लिया है एक टेबलस्पून भर के जामन, जिसका आप देख सकते हैं थोड़ा सा पानी भी रिलीज़ हुआ है, तो it's no issue, पानी रिलीज़ होना चाहिए, वो पानी हेल्प करता है दही जमाने में। एक विस्क की मदद से मैं पहले उस दही को अच्छे से फेंट लूँगी, बहुत ही अच्छे से फेंट लेना है और थोड़ा सा दूध डाल के मैं उसे फेंट लूँगी तो एक होमोजेनाइज मिक्सचर हो जाएगा। तो जब हम दूध जब मिलाएँगे इस दही में तो हमें ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ेगी उस दही को दूध में डिज़ोल्व करने के लिए। तो बस ये हमने एक स्टेप कर दिया है। This is how I set my curd every day at home. तो यहाँ पे जो है अभी हम दूध मिलाते हैं एंड साथ में स्टर भी करते रहेंगे। तो स्टरिंग से क्या होता है, थोड़ा बहुत एयर भी इनकॉर्पोरेट हो जाता है हमारे दही में। तो ये देखिए, this vessel can hold up to one litre of milk. तो एक लीटर जितना हमारे पास दही जम जाता है और इसे जो है अभी हम ढक के रखेंगे। अगर समर्स है तो हमें दही जमाने के लिए तीन से चार घंटे लगेंगे, लेकिन अगर विंटर्स हो या रेनी सीज़न हो जैसे ये महीने में, तो आठ से दस घंटे लग सकते हैं आपके दही को जमने के लिए। तो दही जो है आठ से दस घंटे में बहुत ही अच्छा फ्रेश बनेगा और it will be really sweet and tasty, it won't be खट्टा और उसमें से ना ही कोई स्मेल आएगी। तो टाइम का जो फैक्टर है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। तो बस इसे वार्म प्लेस में आप रख सकते हैं कोई भी, या corner of the kitchen. And आप देख सकते हैं यहाँ पे आठ से दस घंटों के बाद हमारा जो दही है बहुत ही अच्छे से सेट हुआ है। अभी मैं एक स्पून से आपको बताती हूँ, ये देखिए इसको काटने में ही पता चल रहा है कि वो कितना थिक और क्रीमी है। इस पॉइंट पे कोई भी पानी नहीं छूटेगा क्योंकि हमने एकदम एग्जैक्ट टाइम पे इस दही को बाहर निकाला है।
तो मैं उम्मीद करती हूँ आप मेरे जो टिप्स मैंने आपके साथ शेयर किए, अपने एक्सपीरियंसेस जो मैंने आपके साथ शेयर किए हैं, वो आप उसे फॉलो करके अच्छा थिक और क्रीमी सा योगर्ट घर में बनाएँगे। आ, मेरी इस रेसिपी को अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। And thank you so much once again for watching my video.